Now we will start nutrition in plant class seven chapter first. अब सबसे पहले न्यूट्रिशन से हमारे दिमाग में आएगा कि न्यूट्रिशन का मीनिंग क्या होता है। तो न्यूट्रिशन का मीनिंग होता है जो फूड हम खाते हैं उसका यूटिलाइजेशन करना, हमारी बॉडी द्वारा उसका यूज़ करना। हिंदी में इसको बोलते हैं पोषण। और न्यूट्रिशन से ही हमारे आता है न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स क्या होता है? फूड कंपोनेंट्स। जो भी हम न्यूट्रिशन लेते हैं उसके अंदर, न्यूट्रिशन के अंदर क्या होता है? न्यूट्रिएंट्स। और न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? जितने भी हमारे फूड कंपोनेंट्स हैं। फूड कंपोनेंट्स कौन कौन से थे, कौन कौन से हैं? फैट, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट, जो ये सब हमारे फूड में मिलते हैं उनको बोलते हैं हम न्यूट्रिएंट्स। फिर हमारे न्यूट्रिशन को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक तो ऑटोट्रोपिक न्यूट्रिशन, दूसरा है हेट्रोट्रोपिक न्यूट्रिशन। ऑटोट्रोपिक न्यूट्रिशन का क्या मतलब है? ऑटो मतलब सेल्फ, ट्रोपिक मतलब न्यूट्रिशन, मतलब सेल्फ न्यूट्रिशन। सेल्फ न्यूट्रिशन किसके अंदर होता है? सेल्फ न्यूट्रिशन होता है plants के अंदर। तो सेल्फ न्यूट्रिशन किसके अंदर आता है? plants के अंदर। कैसे? plants क्या करते हैं? अपना खाना खुद बनाते हैं through the process of photosynthesis. Plants make their own food with the process of photosynthesis. किसका यूज़ करते हैं वो? कार्बन डाइऑक्साइड का, सनलाइट का, इन सनलाइट का और मिनरल्स का। इनका यूज़ करके वो खा, अपना खाना अपने आप बनाते हैं। और हेट्रोट्रोपिक न्यूट्रिशन होता है, हेट्रो मतलब दूसरों से लेना, अदर न्यूट्रिशन, दूसरों से न्यूट्रिशन लेना, तो उसको बोलते हैं हेट्रोट्रोपिक न्यूट्रिशन। और हेट्रोट्रोपिक न्यूट्रिशन किसके अंदर पाया जाता है? एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग, हम भी उस किसके अंदर आते हैं? एनिमल्स के अंदर, ठीक है। और हेट्रोट्रोपिक न्यूट्रिशन को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है पैरासाइटिक न्यूट्रिशन, दूसरा है सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन और तीसरा है होलोजोइक न्यूट्रिशन, ठीक है। ये जो होलोजोइक न्यूट्रिशन है ये आप अर्लियर क्लासेस में, हायर क्लासेस में पढ़ोगे। आपके सिलेबस में क्या है? पैरासाइटिक न्यूट्रिशन और सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन। पैरासाइटिक न्यूट्रिशन क्या होता है? पैरासाइटिक मतलब जो दूसरों से न्यूट्रिशन ले। पैरासाइट मतलब जैसे कि लीस, लाइस, ये सब क्या होता है? पैरासाइट्स होते हैं। जैसे लाइस क्या करती है? हमारे सिर में होती है, वो क्या किससे न्यूट्रिशन ले रही है? हमसे न्यूट्रिशन ले रही है, खून चूसती है हमारे सिर से, तो वो क्या हो गया? पैरासाइटिक न्यूट्रिशन। और सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन होता है जो डेड और डिकेइंग चीज़ों से न्यूट्रिशन ले, जो चीज़ें हमारे लिए डेड हैं उन चीज़ों से न्यूट्रिशन ले, वो कौन सा न्यूट्रिशन है? सैप्रोफाइटिक। जिस तरह की मशरूम है, ब्रेड पे फंगी लग जाती है, वो भी सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन है। ओके।